हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी प्यारे व्यूवर्स का एक बार फिर से। जी हाँ प्यारे दोस्तों, एक शानदार vacancy, permanent vacancy nursing officer की एक बार फिर से आ चुकी है। दोस्तों वैकेंसी बहुत शानदार है। banarus Hindu University BHU की ओर से ये वैकेंसी दोस्तों रहने वाली है। कब से क्या फॉर्म स्टार्ट हो रहा है, क्या लास्ट डेट है, क्या आपको सैलरी मिलेगी, वैकेंसी बहुत शानदार है दोस्तों। हंड्रेड प्लस आपकी Nursing officer की परमानेंट वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। अलग अलग कैटेगरी वाइज कितनी पोस्टें हैं सारी डिटेल से मैं डिस्कस करने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। वीडियो बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है, लास्ट तक जरूर देखें। सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर करें। चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करें तो वैकेंसी banarus Hindu, Hindu University जो BHU है वहाँ से ये रहने वाली है। एडवर्टीजमेंट नंबर आप देख सकते हो यहाँ पे two zero oblique two zero two three two zero two four, दो हज़ार तेईस चौबीस का ये नोटिफिकेशन रहने वाला है। Non teaching post under group A and B के अंदर रहने वाली है। अब ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो W W dot B H U dot A C dot in, इस पर जाके आपको फॉर्म है वो अप्लाई करना होगा। फॉर्म ऑनलाइन मोड से यहाँ पे रहने वाला है। डेट की बात करें तो आपका फॉर्म है दोस्तों, last date for the online submission of the application form and application fee payment two two zero one two thousand twenty four, बाईस जनवरी को आपकी लास्ट डेट यहाँ पे रहने वाली है शाम को पाँच बजे तक। वहीं दोस्तों लास्ट डेट बात करें तो आज से फॉर्म आपके स्टार्ट है कुल मिला के, और जो एप्लीकेशन आपका डाउनलोड है submission application along with the encourage सत्ताईस तक आपका प्रोसेस चलने वाला है। अब दोस्तों बात करें यहाँ पे अलग अलग ग्रुप के अंदर पोस्टें रहने वाली हैं। ग्रुप ए के अंदर, उसके बाद में ग्रुप बी के अंदर बात करते हैं, यहाँ पे अपने नर्सिंग डिपार्टमेंट की वैकेंसी रहने वाली है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो Nursing officer की वैकेंसी रहने वाली है। Nursing officer male and female दोनों के लिए वैकेंसी है, और कोड नंबर आप देख सकते हो यहाँ पे। वहीं बात करें दोस्तों पोस्टों की तो आप देख सकते हो यहाँ पे पोस्ट है, अलग अलग पोस्ट है यहाँ पे मेंशन कर रखी हैं। जनरल की फीमेल की पोस्टें हैं सेवेंटी और मेल की नाइनटीन पोस्टें हैं। वहीं बात करें तो अलग अलग कैटेगरी ई डब्ल्यू एस की सिक्सटीन पोस्ट हैं, फीमेल के लिए फोर पोस्ट है मेल के लिए, और वहीं एस सी की बात करें तो ट्वेंटी फाइव पोस्ट है फीमेल के लिए, सिक्स पोस्ट मेल के लिए, और उसके बाद में एस टी की थर्टीन पोस्ट फीमेल के लिए, थ्री पोस्ट मेल के लिए रहने वाली है। ओ बी सी की बात करें तो फोर्टी फाइव पोस्ट है फीमेल कैंडिडेट के यहाँ लिए रहने वाली है, और इलेवन पोस्ट है यहाँ पे मेल कैटेगरी के लिए रहने वाली। तो वैकेंसी दोस्तों ऑलमोस्ट यहाँ पे पोस्टों की बात करें तो 200 प्लस दोस्तों पोस्ट यहाँ पे हो सकती है। 200 प्लस आपकी पोस्ट यहाँ पे रहने वाली है। परमानेंट ये वैकेंसी दोस्तों रहने वाली मेल एंड फीमेल दोनों के लिए। यहाँ पे दोस्तों 80-20 देखने को आपको मिल रहा है। 80 परसेंटेज सीट फीमेल के लिए रिजर्व रहने वाली है, 20 परसेंटेज मेल के लिए।
अब दोस्तों मेडिकल ऑफिसर की भी है, नर्सिंग सुपरिटेंडेंट की भी दो पोस्ट है यहाँ पे रहने वाली है। चीफ Nursing Officer की एक पोस्ट है। अब अलग अलग डिपार्टमेंट की यहाँ पे वैकेंसी है, आप देख सकते हो। टोटल दोस्तों Nursing Officer की बात करें तो 223 पोस्टें रहने वाली हैं मेल एंड फीमेल दोनों के लिए। एग्जैक्ट दोस्तों 223। अब दोस्तों असेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें, कितना क्या क्वालिफिकेशन है आपके पास में, यदि एक्सपीरियंस है रिक्वायर्ड या फिर नहीं है, सारी चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। अलग अलग डिपार्टमेंट वाइज आपको यहाँ पे मेंशन कर रखा है। सबसे पहले आप चीफ Nursing Officer की बात करें तो एमएससी नर्सिंग आपके पास में कंपलसरी है। साथ में दोस्तों फाइव ईयर के आपके पास में teaching and administrative recognise college and year of the counselling management पाँच सौ बेडेड हॉस्पिटल का फाइव ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप <coughs> यहाँ पे अप्लाई कर पाओगे। वहीं नर्सिंग सुप्रिटेंडेंट की बात करें तो यहाँ पे फिफ्टीन ईयर का आपके पास में एक्सपीरियंस है और फाइव हंड्रेड बेडेड का, then you can apply and BSc nursing candidate भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पे बता रखा है कि सॉरी यहाँ पे मिस्टेक होगी, थ्री ईयर का एक्सपीरियंस मांगा गया है, ठीक है। और वहीं बात करें दोस्तों मेडिकल ऑफिसर की तो यहाँ पे टू ईयर एमबीबीएस के साथ में एक्सपीरियंस होना कंपलसरी है। यहीं अपन दोस्तों मेन बात करें यहाँ पे Nursing Officer की पोस्ट के लिए, क्लियर चीज़ है दोस्तों। यहाँ पे अपन देखते हैं सबसे पहले BSc nursing in a regular course in the BSc nursing from a recognise university या फिर इंस्टीट्यूट। उसके बाद में post BSc nursing recognise university या फिर इंस्टीट्यूट तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। That means यहाँ पे GNM BSc sorry BSc nursing candidate apply कर पाएँगे, जीएनएम के कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर पाएँगे, बट यहाँ पे एक्सपीरियंस यहाँ पे रहने वाला है। अब यहाँ पे थर्ड नंबर पॉइंट पे आप देख सकते हो <coughs> registered nurse as a nurse midwife R N R N number आपके पास में होना कंपलसरी है। स्टेट नर्सिंग काउंसिल का या फिर इंडियन नर्सिंग काउंसिल का है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर पाओगे। वन ईयर एक्सपीरियंस है ना minimum fifty bedded recognise hospital after acquiring the education qualification mentioned above. Sorry friends, मैं आपको यहाँ पे बता दूँ BSc nursing post BSc nursing के साथ में आपके पास में वन ईयर का एक्सपीरियंस है मिनिमम फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल का, तो ही आप अप्लाई कर पाओगे, अदरवाइज आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। वहीं दोस्तों जीएनएम की बात करें तो diploma in general nursing and midwifery from a recognise board of university, two year का आपके पास में <laughs> एक्सपीरियंस है, plus R N R N number है आपके पास में, रजिस्टर्ड नर्स हो तो आप अप्लाई कर पाओगे। यहाँ पे जीएनएम के लिए टू ईयर का एक्सपीरियंस रहने वाला है और बीएससी के लिए वन ईयर का फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल का एक्सपीरियंस है वो रहने वाला है। एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे थर्टी ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएँगे। और उसके बाद में दोस्तों इंस्ट्रक्शंस दे रखे हैं, general instructions to the candidates, तो कैसे क्या अप्लाई करना है ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे बता रखी है।
फ़ोटो कैसे अपलोड करना है, डॉक्यूमेंट कैसे अपलोड करना है, सारी चीज़ें मेंशन कर रखी है। ये पीडीएफ मैं हमारे Telegram Channel पे अवेलेबल करवा दूंगा। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा रखा है, वहाँ से जाके आप प्राप्त कर सकते हो। टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। I hope आज की ये वैकेंसी का वीडियो बहुत शानदार आपको लगा होगा। तो वीडियो दोस्तों पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, सभी फ्रेंड्स के साथ में इस वीडियो को शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट और इन्फॉर्मेटिव धमाकेदार वीडियोज़ के साथ में। तब तक आप सब लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें, सारी चीज़ें। यहाँ पे दोस्तों ऑनलाइन जो मोड रहने वाला है आप देख सकते हो। वेबसाइट मैंने आपको बता दी थी W W dot B H U dot A C dot in, इस पर जाके आपको अप्लाई करना होगा। सारा एड्रेस है वो यहाँ पे बता रखा है। यूपी की ओर से ही वैकेंसी रहने वाली है, उत्तर प्रदेश। <coughs> क्लियर दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप सब लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें, always keep smiling. Thank you so much.